आज विश्व वेटलैंड डे है। नदियों, झीलों और तालाबों की स्थिति खराब होते देख वर्ष 1971 में 2 फरवरी को ईरान के रमसर में वेटलैंड कन्वेंशन को अपनाया गया। भारत में भी पिछले 20 वर्षों से 80 फीसदी तालाब गायब हो गए हैं। यह तालाब कहाँ चले गए, इसका कोई पता आज तक नहीं चल सका है। तालाबों के गायब होने से मानव आबादी और खेती पर सबसे ज़्यादा खतरा बढ़ा है और ग्लोबल वार्मिंग पर भी इसका काफ़ी असर पड़ा है।
अब लगभग हमारे यहाँ नब्बे फीसदी तालाब हमारे यहाँ समाप्त हो गए हैं। उसका कारण क्या हुआ है कि हमने पट्टे बना करके लोग खेती करना शुरू कर दिया है या पाट करके वहाँ पर मकान बना दिए हैं। इस तरह धीरे धीरे हमारे तालाब समाप्त हो गए हैं। अब हमको ये तो ध्यान रखना है कम से कम जो हमारे पास बचे हुए हैं उनकी सुरक्षा करना है, जिससे कि ऑक्सीजन की मात्रा हमारे वातावरण में बनी रहे।
हम और आप विकास की दौड़ में इतना आगे निकल आए कि तालाबों को पाटते चले गए और हम चुपचाप सब देखते रहे। अब 90 फीसदी से ज्यादा तालाब और वेटलैंड्स गायब हो गए हैं और शायद यही वजह है कि ग्लोबल वार्मिंग लगातार बढ़ती चली जा रही है। इस बार लोगों को सर्दी महसूस ही नहीं हुई। लखीमपुर खीरी से प्रशांत पांडे, etv bharat के लिए।